हेलो हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। कैसे हैं आप लोग? I hope अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है फिर से हमारे न्यू ब्लॉग में। तो दोस्तों हो चुकी है सुबह और हमारे ब्लॉग की शुरुआत सुबह के कामों से हो रही है और इधर हम नहा कर आ गए हैं, उसके बाद बनाने लगे हैं पराठे। तो चाय हमारी बन चुकी है और सभी लोगों ने पी ली है। उसके बाद बना रहे हैं पराठे प्याज और नमक मिर्च वाले। तो दोस्तों आज कुछ सब्जी नहीं थी तो इसीलिए हमने कहा चलो पराठे बना लेते हैं और सॉस के साथ सभी लोग खा लेंगे। तो सॉस रखी हुई थी तो उसी से सभी लोग खा लेंगे पराठे। तो दोस्तों यहाँ पर हमने पराठे ही सिर्फ सेक लिए हैं और आज सब्जी नहीं होने के कारण इसीलिए पराठे बनाने पड़े और आलू भी ख़त्म हो चुके हैं तो इसीलिए पराठे बना रहे हैं। वैसे तो आलू होते हैं तो आलू बना लेते हैं और दाल वगैरह तो रखी हुई है पर हमें अच्छी नहीं लगती है तो हमने नहीं बनाई थी दाल, तो ये पराठे ही सेक लिए थे। तो इधर हमारे पराठे बन चुके हैं। उसके बाद हमने सार्थक के पापा को दे दे दिया है खाने के लिए और वो खाकर चले गए हैं। सार्थक भी चले गए थे स्कूल। तो दोस्तों हमारा खाना पीना हो गया है। उसके बाद हम बर्तन रख दिए हैं चट्टान पर और झाड़ू लगाने लगे हैं। तो पहले साफ़ सफाई कर देते हैं, उसके बाद बर्तन धुलेंगे, क्योंकि पहले साफ़ सफाई कर देते हैं और उसके बाद फिर चिंता नहीं रहती है। कोई आ, आता जाता है तो अच्छा नहीं लगता है, मतलब घर में गंदा पड़ा हो तो पहले साफ़ सफाई कर देते हैं, उसके बाद बर्तन धोते हैं। और बर्तन एक तरफ रख दो तो कोई दिक्कत नहीं, कोई आ भी जाए अचानक से तो कम से कम साफ़ सफाई तो घर में पड़ी है तो अच्छा लगता रहता है। तो यहाँ पर हमारे बरामदे में झाड़ू लग गई है। उसके बाद इधर हम आंगन में जो हमारा सदाबहार का पौधा खड़ा था, फूल तो बहुत सारे लगे थे और हमारा मन बिल्कुल भी नहीं था कि इसको हम हटाएं यहाँ से, पर उतने बीच में ना बहुत ज़्यादा मतलब घना था तो इसीलिए आर्थर जो है उसके पास बैठ जाते थे फूल तोड़ने के लिए, खेलने लगते थे। तो इस समय ना सांप कीड़ा निकलने का बहुत ज़्यादा डर रहता है, तो इसीलिए हमने यहाँ से जो है एक जो नीचे डंगी रखी हुई थी तो वो हमने तोड़ दी है और बस एक ही रखी थी, तो घना जो था नीचे रखा हुआ था वो सब हटा दिया है हमने। वैसे मन हमारा बिल्कुल भी नहीं था, फूल बहुत सारे खिले हुए थे और बहुत ही अच्छा लग रहा था। काफ़ी दिन से हमने उसकी सेवा की थी और बहुत ही अच्छे से फूल भी लग रहे थे, तो हमें मजबूरी में हटाना पड़ा। और इस समय ना कीड़े मकोड़े बहुत ज़्यादा आ जाते हैं, तो इसीलिए हमने हटा दिया है। और आर्थर बिल्कुल भी नहीं मानते, उसी के पास बैठते हैं जाकर फूल तोड़ने के लिए, तो डर लगा रहता है क्योंकि अभी हमारे पड़ोस के गांव में मतलब एक, एक लोगों के मतलब सांप ने काट लिया है, तो हमें डर लगता है कि सांप ना ठंडक जगह ज़्यादा ढूंढते हैं और कभी-कभी निकल आता है, हमारे घर पे आ भी जाते हैं क्योंकि हमारे घर के पास में तालाब है और जहाँ पर ठंडक देखते हैं, घना देखते हैं, कुछ घास वगैरह कुछ भी हो तो वहाँ पर सांप कीड़े बहुत जल्दी आ जाते हैं। तो इसीलिए हमने उधर साफ़ सफाई कर दी है। और मनी प्लांट के पास में वहाँ पर भी बहुत ज़्यादा मतलब घना हो गया है, तो अभी तो फ़िलहाल में फूल खिल रहे हैं, अगर थोड़े बहुत पैसा हो जाएगा तो उसको भी हम हटा देंगे और फिर से नए पौधे लगाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर हमारी झाड़ू लग गई है बातों बातों में। तो इधर पूरा घर हमने एकदम से साफ़ कर दिया है और बहुत ही अच्छा लगने लगता है जब झाड़ू वगैरह लग जाती है और घर में साफ़ सफाई हो जाती है तो बहुत ही अच्छा लगता है और मन में एक शांति सी रहती है। और इधर भी थोड़ी घास वगैरह निकल आई थी इन पौधों के पास में, तो घास भी हमने यहाँ से हटा दी है क्योंकि <laughs> फूल यहाँ पे खिले हों और फिर अलग से कोई घास निकल आती है तो हमें बिल्कुल भी नहीं अच्छा लगता है, तो हम इसके साफ़ सफाई करते रहते हैं। तो यहाँ पर हटा दिया है। और मनी प्लांट जो है हमारा ये आंगन में भी अच्छे से फैलने लगा है, तो इसको ना हम इसकी छटाई वगैरह करते रहते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा हो गया है, आंगन में फैल गया है। तो इधर हमने यहाँ पर भी साफ़ सफाई कर दी है, उसके बाद लगा लेंगे झाड़ू। तो हमारा आंगन ना काफ़ी बड़ा है तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है झाड़ू लगाने में। और हम जब भी झाड़ू लगाते हैं तो एक तरफ से लगाते हैं क्योंकि ये सारा सामान जो भी आंगन में रखा होता है छोटा मोटा तो सब हटा हटा के लगाते हैं। हमें ऐसे बिल्कुल भी नहीं अच्छा लगता है कि सामने सामने झाड़ू लगा लो। तो हम दोपहर में हमें एकदम से टाइम मिल जाता है तो जल्दी फिर एक तरफ से ही झाड़ू हमारी लगती है, तो इसीलिए बहुत ज़्यादा टाइम हमें लग जाता है। और झाड़ू हमारी लग चुकी है, उसके बाद धुलने लगे हैं बर्तन। जब तक लाइट भी आ गई थी तो हम पानी भर लिया है और बर्तन भी धुलने लगे हैं हम। तो बर्तन जल्दी से धुल लेते हैं क्योंकि अभी आर्थर भी सो रहे हैं और वो जग जाते हैं तो काम बिल्कुल भी नहीं करने देते हैं और रोते बहुत ज़्यादा हैं। तो सबसे ज़्यादा पानी में खेलते हैं, पानी से हटा दो ना तो बहुत ज़्यादा रोने लगते हैं। और आज उनको बुखार भी आ गया था, पानी में खेलने की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान करते हैं। तो दोस्तों इधर बर्तन मारे धुल गए हैं और थोड़े बहुत तो बर्तन धुलने के बाद इधर हमारे जो कल वाले कपड़े थे तो हमने थोड़ा मतलब कल लेट धुल पाए थे तो सूखे नहीं थे और रात में ना बादल भी आ गया था, पूरे दिन धूप भी नहीं निकली थी, बादल पूरे दिन छाए रहे थे तो इसीलिए अच्छे से सूख नहीं पाए थे। तो काफ़ी लेट हमने अपने कपड़े धुले थे वही तीन चार बजे के टाइम। तो इसीलिए जे हमने अंदर टांग लिए थे उठाकर तो सूख नहीं पाए थे। तो हमने कहा चलो उनको घर ही करके रख देते हैं, सूख गए थे। और एक आध हमारी साड़ियाँ भी पड़ी हुई थी जो हमने इस समय रिटायर कर दी हैं, बिल्कुल भी पहनना बंद कर दिया है, न्यू वाली निकाल ली है। तो फट गई थी तो इसीलिए फिर हमने हटा दिए इनको। तो ये वाली भी साड़ी रख देते हैं। और क्योंकि फैल, ज़्यादा कपड़े फैले होते हैं तो हमें बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। तो इधर ये कपड़े रख देते हैं जो हमारे बिना यूज के हैं तो उनको रख देंगे। और फिर जब कभी टाइम मिलेगा तो इनका हम बिस्तर का खोल वगैरह बना लेंगे। तो दोस्तों, एक गांव में ना जो साड़ियाँ होती हैं बिल्कुल भी वेस्ट नहीं जाती हैं, जो ये हम पहनना बंद कर देते हैं तो उनका बिस्तर वगैरह बना लेते हैं और या फिर खोल वगैरह बना लेते हैं। तो बस ऐसे हमारी यूज हो जाती हैं और या फिर गद्दा वगैरह बना लेते हैं। तो अभी हमने मतलब हो गया है एक साल तक तो हमने अपना गद्दा बना लिया था, कुल सारी साड़ियाँ इकट्ठा कर ली थी। तो उसके बाद हमने फिर गद्दा बना लिया था, वो बहुत ही अच्छा लग रहा था। ज़्यादा मतलब वज़न भी नहीं होता है और गद्दा बहुत ही अच्छे से बनकर तैयार हो जाता है। तो बस इसीलिए हम साड़ियाँ इकट्ठा करते रहते हैं तो अपना बिस्तर वगैरह बना लेते हैं और काफ़ी छोटे मोटे कपड़ों से भी बन जाता है। तो बिल्कुल भी कपड़े मतलब वेस्ट नहीं जाते हैं। और इधर हम कपड़े धुलने लगे हैं तो हमने लाइट नहीं आई है, अभी लाइट का इंतज़ार करेंगे तो तब तक काफ़ी टाइम हो जाएगा। तो ड्रम भरा हुआ रखा था पानी का तो उसी से फिर हमने धुल लिए हैं कपड़े। तो थोड़े बहुत सुबह के टाइम हमने धुल लिए थे, फिर खिंचे हुए रखे थे, पानी में खंगालने को थे, निकालने को थे। तो पानी सुबह के टाइम लाइट चली गई थी और हमें सुबह सात तक को स्कूल भी जाना था तो जल्दी से नहा लिया था और ऐसे ही खींच कर रख दिए थे। तो पानी में अभी निकाले हैं और थोड़े बहुत और हो गए थे कपड़े तो उनको भी हमने धुल लिया है। तो इधर कपड़े हमारे धुल चुके हैं, उसके बाद फैला देंगे धूप में, ये तो अच्छे से सूख जाएंगे। कि हम नहीं दिखा पाते हैं तो बहुत सारे काम होते हैं हमारे पास और बच्चों की वजह से कुछ काम नहीं कर पाते हैं, दूसरे दिन करते हैं। तो जो ज़रूरी वाले हैं वो तो करने ही पड़ेंगे।
तो इसीलिए हम इस समय सिलाई वगैरह नहीं कर रहे हैं आर्थर की वजह से। तो ये घर का काम करने में बहुत ज़्यादा मुश्किल कर देते हैं तो सिलाई बिल्कुल भी नहीं करने देते हैं। और थोड़ा बहुत अगर सिलने बैठ भी जाओ तो मशीन पकड़ कर खड़े हो जाते हैं, बस वहीं पर हटते नहीं हैं। तो इसीलिए सिलाई इस समय बंद कर दी है हमने। कपड़े हमारे हमने डाल दिए हैं सूखने के लिए तो कपड़े सूख तो नहीं पाएँगे, पर क्योंकि आज बादल छाए हुए हैं, धूप बिल्कुल भी नहीं निकली है। और उसके बाद हमने इधर बस थोड़ा सा तैयार होने लगे हैं, क्योंकि सुबह के टाइम हमने चुटिया वगैरह नहीं की थी। डेली ही हमारा कुछ ऐसा ही रूटीन रहता है। तो दोस्तों चुटिया जो है टाइम जब मिलता है तभी करते हैं, क्योंकि सुबह के टाइम बहुत ज़्यादा काम हो जाते हैं। तो चुटिया वगैरह तो करने से रहे तो जब टाइम मिलता है तभी थोड़ा अपनी चुटिया वगैरह कर लेते हैं, नहीं तो फिर ऐसे ही बने रहते हैं। और बच, बच्चों को पहले देखते हैं, अपना केयर तो बाद में करते हैं। तो किसी किसी दिन वो भी नहीं हो पाता है। तो इधर बस थोड़ा सा तैयार हो गए, चुटिया चुटिया वगैरह कर लिया हमने। और और आज से हमारा एक काम और बढ़ गया है। तो हमने इस समय ना कढ़ाई करने के लिए सूट भी मंगवा लिया है, जो कि हमारे मायके में पहले हुआ करती थी, शादी से पहले हम करते थे। ये जो फ्रेम वाली कढ़ाई होती है, धागा वाली तो वही हमारे यहाँ भी होने लगी है। पहले तो अड्डा की कढ़ाई होती थी, अब भी होती है, पर एक लोग हैं गाँव में जो कि ये वाली अब करवाने लगे हैं तो उन्हीं से हमने उन्हीं के घर से मंगवाया है। तो हमने कहा थोड़ा बहुत टाइम मिलेगा तो ये भी अपना काम कर लेंगे, तो कुछ अपने आप कुछ खर्चा तो निकाल ही लेंगे अपने खुद के लिए, क्योंकि सिलाई तो कर नहीं पाते हैं। तो यहाँ पर बस वही थोड़ी सी आज हमने शुरुआत कर दी है कढ़ाई करने की। तो दोस्तों आज का ब्लॉग हमारा बस यहीं तक रहेगा। आज का ब्लॉग कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं।
पीछे। मारम
जो भी दोस्त न्यू आते हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें।
मारम भर के जो इनको उतार। देखो देखो देखो।
कल फिर मिलेंगे नए ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए।